ये प्रिंसिपल कहता है BE SELF DEPENDENT. देखिए ये क्यों कहा जाता है। एक छोटा बच्चा होता है जो कुछ समझता नहीं है, जिसका कोई इच्छा नहीं होता है, उसको जो खाना खिलाओ वो खा लेता है, उसको जहां लेके जाओ वो चला जाता है, जो बोलो वो सुन लेता है। क्यों? क्योंकि उसको कुछ जानकारी है नहीं दुनिया का। लेकिन धीमे धीमे जैसे उसको दुनिया की जानकारी होती है, जैसे उनको समझ आता है क्या चीज उचित है क्या चीज अनुचित है, जैसे उनको इच्छा के बारे में पता चलती है, जैसे उनके मन में बहुत सारी इच्छाएं होती है दुनिया को देखते हुए, उस प्रकार से वो बयां करना शुरू करते हैं, मेरे को ये खाना है, मेरे को इधर जाना है, मेरे को इनके दोस्ती करना है, ये सारी चीजें। माता पिता पहले रोकते हैं, टोकते हैं और पहले वो तो सुन लेते हैं। क्यों? क्योंकि वो अभी भी डिपेंडेंट है, उनको समझ आ रहा है कि माता पिता ही हैं जो हमको घर में रहने दे रहे हैं, वो खाना दे रहे हैं और कोई नहीं दे रहा है, तो वो डिपेंडेंट रहता है। वो उस कारण चुपचाप भी रहते हैं, उनके पास इतना सामर्थ्य नहीं है बाहर जाके इंडिपेंडेंट बन के घूमे, जहां चाहे जैसे चाहे जब भी चाहे जा, जा सके, जो चाहे खा सके, जितना चाहे पैसा कमा सके ना, ऐसा नहीं है। लेकिन धीमे धीमे जैसे वो बड़ा होता है, वो बाहर जाना चाहता है, वो खुद के दम पे कुछ करना चाहता है, वो जो हाथ फैलाना पड़ता है वो उसको अच्छा नहीं लगता, उसका स्वाभिमान अब जग चुका हुआ है कि भाई मेरे को कुछ करना है खुद के दम पे, मेरा ये सपना है, मेरे को ये काम करना है, मेरे को इस व्यक्ति से मिलना है, मेरे को यही खाना खाना है, यही पोशाक पहनना है, ऐसे करके उनका डिजायर हो जाता है, ऐसे करके उनका एक सेटअप बन जाता है। तो ऐसे करके हमारे जो वुमेन एम्पावरमेंट की आज ये बात किया जा रहा है कि वुमेन्स घर से बाहर जा रहे हैं, खुद अपने तरीके से काम कर रहे हैं, अपने तरीके से पैसा कमा रहे हैं, जहां चाहे जैसे चाहे खर्चा उड़ा रहे हैं, अपना पोशाक परिधान कर रहे हैं, जो खाना खाना चाह रहे हैं खा रहे हैं, जिसके साथ दोस्ती करना चाहे, जिस प्रकार से चाहे रह रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन sales and marketing field के अंदर व्यक्ति जब आता है ना, उसके बाद वो डिपेंडेंट रहना चाहता है। क्यों? क्योंकि उनको लगता है उनका जो सेल्स हेड है, उनका जो सेल्स मैनेजर है, वो बहुत बढ़िया प्रेजेंटेशन देते हैं, वो बहुत बढ़िया चीजों को सिखाते हैं, वो बहुत बढ़िया टीम को मैनेज करते हैं, वो बहुत बढ़िया कस्टमर सर्विस हैंडल करते हैं, कस्टमर हैंडल बहुत अच्छे से करते हैं। और वो ये सारी चीजें सीखना तो चाहते हैं, पर उनको ये लगता है कहीं ना कहीं कि हमारा जो मैनेजर है वो सबसे बढ़िया करेगा, हमारा जो सेल्स हेड है वो सबसे बढ़िया करेगा, ठीक है। और ऐसा सबके साथ होता है, मेरे साथ भी हुआ था जब मैं शुरुआती तौर पर था नेटवर्क marketing फील्ड के अंदर, तब मैं ऐसा सीन था जब मेरा जो मतलब सीनियर है, मेरा जो क्या अपलाइन है, अब जैन था, ठीक है, तो है अभी भी, तो बात वो है कि वो उन्होंने मुझे ये कहा था कि भाई देखो शुरुआती तौर पे तुम खुद जाके प्रेजेंटेशन दोगे तो गुरु गोबर कर दोगे, इस चलते एक काम करना, मेरे को पहला जो दस प्रेजेंटेशन होगा वहां पे तुम लेके जाना, हम प्रेजेंटेशन देंगे तुम देखना, उसके बाद दस में तुम खुद देना, जो गलतियां हैं हम तुमको बता देंगे, और उसके बाद दस तुम दोगे, हम कुछ नहीं बोलेंगे, उसके बाद तुम बोलोगे कि क्या क्या गलतियां तुमने किया है, और उसके बाद से तुम खुद से देना चालू कर दोगे। हम बोले ऐसा क्यों है? तो उन्होंने कहा कि be dependent on yourself not to others. अगर तुम मेरे ऊपर डिपेंडेंट होते हो ना तो दिक्कत क्या आता है पता है, मैं बता दूं। अगर तुमने किसी व्यक्ति के साथ अपॉइंटमेंट फिक्स किया कि भाई शाम को आठ बजे उनके साथ तुम प्रेजेंटेशन दिखाने जाओगे, तुम बिजनेस दिखाओगे उनको, और शाम को आठ बजे तुम फ्री हो, वो फ्री है, पर मैं फ्री नहीं हूं, अर्थात मेरा सीनियर, मेरा जो अपलाइन है वो अगर फ्री नहीं है तो मैं उनको लेकर वहां पर जा नहीं सकता हूं और प्रेजेंटेशन होगा नहीं। ये बहुत बड़ी गलती है ना सर, कि भाई वो भी रेडी मैं भी रेडी, मैं अगर प्रेजेंटेशन दे पाता तो वहां पर चला जाता और हो जाता काम।
लेकिन मेरे को ये लगा कि भाई सीनियर बहुत बढ़िया करेगा और उस सीनियर बहुत बढ़िया करेगा, इस कारण मैंने उसको सात दिन टाला। और sales के अंदर ये चीज आप समझ लो, अगर आपने व्यक्ति को थोड़ा सा भी इंतजार करवाया, अगर व्यक्ति को थोड़ा सा भी डिस्कम्फर्ट हुआ, अगर उनको थोड़ा सा भी टाइम मिल गया सोचने को या फिर किसी और जगह से डिस्ट्रैक्ट होने को, तो वो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है, वो कहीं और चला जाता है। कोई और आपके कंपटीटर्स उनको बहुत प्यार से लेके जाएंगे उनके तरीके से और उनकी मतलब अच्छे खासी मतलब बैंड बजा के छोड़ देंगे, जितना चाहे पैसा वो ले लेंगे और वैल्यू सही से प्रोवाइड नहीं करेंगे, फिर भी छोड़ देंगे। उनको वो चाहिए था वो आपके पास भी लेता, उनके पास भी लेता, उनके पास गया और धोखा खा के आ गए। आपका जो प्रोडक्ट है अगर आपको पता है ये बेहतरीन क्वालिटी की है और इस प्राइस रेंज पे कहीं पे नहीं मिल रहा है, तो उनको किसी और के पास जाने मत दीजिए। और इस कारण BE SELF DEPENDENT, अपन के पास पूरा प्रोडक्ट है, पूरा प्रोडक्ट की प्रेजेंटेशन बढ़िया है, जितने भी सारे टूल्स, जितने भी सारे रिसोर्सेस हमको चाहिए होगा, जिस प्रकार से फॉलो अप करने चाहिए, सारे चीजें अपन के पास होनी चाहिए। अपन के सेल्स मैनेजर के ऊपर, सेल्स हेड के ऊपर वो सारी चीजें हैं, वो आके करेगा तब होगा सेल्स क्लोज, तभी होएगा जब वो आके बोलेगा। नहीं नहीं नहीं, बी कंप्लीटली SELF DEPENDENT. जिस दिन आप अपने कंधों के ऊपर पूरी जिम्मेदारी लोगे, जिस दिन आप अपने आप को सब कुछ के लिए रिस्पॉन्सिबल मानोगे, सारे काम खुद करोगे और सारे व्यक्तियों के साथ जब भी बात करोगे ना, वन टू वन बात करोगे कि भाई मैं तुमको वचन देता हूं, अगर तुम इस प्रकार से काम करते हो तो ये रिजल्ट आने को है, हमारे टीम की तरफ से तुमको ये सपोर्ट जरूर मिलेगा, हम तुमको सपोर्ट करेंगे, ये वचन देते हैं तुमको, और साथ ही साथ हमारे कंपनी से तुमको इतने सारे पैसे मिलने वाले हैं, इस प्रकार से काम करोगे तो। वचन खुद दे सकते हो, प्रेजेंटेशन खुद दे सकते हो, स्किल्स तुम्हारे पास है, टूल्स एंड रिसोर्सेज तुम्हारे पास है, और क्या चाहिए? BE SELF DEPENDENT. ये फिलोसॉफी अपनाओ और ऑलवेज अंदर से अपने आप को मोटिवेटेड पाओगे, अपने आप को ऑलवेज ग्रेटनेस की तरफ बढ़ते हुए देखोगे सर। इसे करिए और कैसा फील हो रहा है, क्या क्या चीजें आपने सीखी कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे रहना। जय हिंद, जय भारत।